हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। और मैं हूं श्वेता, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका मेरे चैनल में। और आज मैं आप सबके साथ एक छोटा सा ब्लॉग शेयर करने वाली हूं। और सुबह का जो काम है मेरा वो ख़त्म हो चुका है, तो अब मैं चल रही हूँ किचन में बनाने नाश्ता। और आज मैं नाश्ते में बनाने वाली हूँ समोसे। तो समोसे मेरे घर पे सबको बहुत पसंद है, घर पे बना हुआ samosa. तो आज मैं आप सबके साथ उसकी रेसिपी भी शेयर करूंगी। ऑलरेडी मेरे चैनल पे समोसे की रेसिपी अपलोड है, लेकिन ये थोड़ा सा डिफरेंट है, इसके लिए इस वीडियो को देखिएगा। ये रेसिपी भी आप सबको बहुत अच्छी लगेगी। और साथ में मैं आपके साथ थोड़ा सा क्लिप ऐड कर दूंगी लंच का। लंच तो बहुत सिंपल बनाने वाली हूँ और उसके बाद डिनर नहीं ऐड कर पाऊंगी आज के ब्लॉग में, क्योंकि मुझे जाना है शाम को बाहर। तो चलिए किचन में चलते हैं और आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं।
तो अब मैं आ गई हूँ किचन में समोसे बनाने के लिए। यहाँ पे मैंने दो कप मैदा लिया है और उसमें मैं डालूँगी एक चौथाई कप सूजी और इसमें मैं बेकिंग सोडा वगैरह नहीं यूज़ करने वाली हूँ। और अब मैं डाल रही हूँ अजवाइन थोड़ा सा और थोड़ा सा कलौंजी यानी कि मंगरेल। और इसमें चार खाने का चम्मच डालेंगे रिफाइंड ऑयल। और इसमें अच्छे से हमें इसको डालने के बाद इसे मोयन कहते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। और जब भी हम समोसे के लिए आटा गूँथते हैं ना, तो जो इसमें मैंने रिफाइंड ऑयल डाला है वो डालने के बाद हाथों से काफ़ी अच्छे से मिलाना होता है, अच्छे से मोयन करना होता है, तभी आपके समोसे अच्छे बनते हैं। तो ये आप देख सकते हैं मैंने काफ़ी अच्छे से हाथों से इसे मिलाना शुरू कर दिया है। तो बस ऐसे ही रगड़ रगड़ के इसे अच्छे से मिला लेना है। और ये देखिए ये काफ़ी अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका डो तैयार करना है। और ध्यान रहे कि एक साथ में ज़्यादा पानी नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा पानी डाल के ही इसका डो बनाना है। और बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं डो बन, बनना चाहिए और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं, क्योंकि इसमें सूजी है। तो ये जब मैं गूँथ के रखूँगी ना तो थोड़ी देर में जब सूजी फूल जाती है तो ये और भी ज़्यादा थोड़ा सा हार्ड हो जाता है। तो इसी हिसाब से इसे करना है। और ये आप देख सकते हैं ये डो हमारा काफ़ी अच्छे से तैयार हो चुका है। तो थोड़ा थोड़ा और मैं इसे अच्छे से गूँथ लूँगी और उसके बाद इसे हम ढक के रख देंगे। तो ये देखिए अब मैं इसे ढक के रख दे रही हूँ सेट होने के लिए। तो चलिए अब हम समोसे के लिए स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई रखी हुई है और उसके बाद उसमें डाल देंगे सरसों का तेल। और मैं बिल्कुल हलवाई स्टाइल में बना रही हूँ, जैसे हमारे यूपी में समोसे बनते हैं बिल्कुल वैसे ही। तो मैं सरसों का तेल ही यूज़ करूँगी और रिफाइंड तेल यूज़ करूँगी इसे फ्राई करने के लिए। तो यहाँ पे मैंने इसमें पचफोड़न डाल दिया है और पचफोड़न डालने के बाद प्याज डालनी है।
तो अब मैं इसमें डालने वाली हूँ प्याज। यहाँ पे मैंने बारीक कटी हुई प्याज इसमें डाल दी है और प्याज डालने के बाद इसे अच्छे से भून लेना है। और प्याज को हमें इतना ही भूनना है ताकि इसका कच्चापन निकल जाए। ऐसा नहीं है कि इसे बहुत ब्राउन करना है, ऐसा नहीं है। तो थोड़ा सा भूनने के बाद इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ पे मैंने हरी मिर्च और अदरक लहसुन को खलबट्टे में कूट लिया था, मैं कूट के ही यूज़ करती हूँ, तो वो भी मैंने इसमें डाल दिया है। और इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और भूनना शुरू कर देंगे। तो ये आप देख सकते हैं ये का, काफ़ी अच्छे से भुना जा रहा है यहाँ पे। और उसके बाद अब मैं डालने वाली हूँ हल्दी। एक चौथाई चम्मच हल्दी डालूँगी और एक चम्मच डालूँगी लाल मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला। और इन सबको डाल के अच्छे से भूनना है मसालों को। ये बिल्कुल सिंपल तरीका है, मैं ऐसे ही बनाती हूँ। आप चाहें तो स्टार्टिंग में जहाँ मैंने पचफोड़न डाला है, बहुत से लोग कड़ी पत्ता और सरसों का तड़का देते हैं। ज़्यादातर मुंबई में अक्सर बहुत सी जगहों पे ऐसा मिलता है कि पचफोड़न की जगह सरसों और कड़ी पत्ता का तड़का दे के आलू बनाते हैं। तो यहाँ पे अब मैंने टमाटर भी डाल दिया है और टमाटर डालने के बाद इसे अच्छे से भून लेंगे। और यहाँ पे कुछ कुछ जगहों पे यूपी वाला samosa भी मिलता है, पचफोड़न वाला, तो हम लोग को अच्छा लगता है। तो दोनों तरीके से मैं बनाती हूँ, लेकिन ये वाला हम लोग ज़्यादा पसंद करते हैं। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ मटर। तो ये फ्रोज़न मटर है, इसे मैंने ब्लांच कर लिया है और इसको अच्छे से मिक्स करके भूनेंगे। और कभी मैं छिलके वाली मटर इसमें ऐड करती हूँ तो उसे छीलने के बाद ना बॉयल करके ही ऐड करती हूँ, तो ऐसे भी बना सकते हैं। तो बस ये देख रहे हैं, ये काफ़ी अच्छे से भुना जा रहा है। और अब मैंने इसे डाल, इसमें डाल दिया है नमक। नमक अपने स्वाद के अनुसार डालेंगे और नमक डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब मैं इसमें थोड़ा सा हरा धनिया बारीक कटा हुआ डाल दूँगी और हरा धनिया डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और उसके बाद थोड़ा सा इसे भून के इसमें हम डालेंगे उबले हुए आलू को। आलू को मैंने पहले ही बॉयल करके छील के उसे अच्छे से मैश कर लिया था। तो बस अब ये आलू मैं इसमें डाल दूँगी।
तो बस आलू को भी डाल के अच्छे से भून लेंगे। और समोसे का आलू जितना अच्छा भुना रहता है उतना ही टेस्टी samosa लगता है। आप चाहें तो इसमें थोड़ी सी मूंगफली भी रोस्ट करके या तल के डाल सकते हैं, वो आपके टेस्ट के हिसाब से है। इसमें मैंने सिर्फ मटर डाला है। इसके पहली वाली वीडियो में मैंने थोड़ी सी मूंगफली भी रोस्ट करके उसमें ऐड की थी। अगर आपको पसंद है तो डालिए, नहीं तो कोई ज़रूरी नहीं है। और ये आप देख सकते हैं, ये जो समोसे का आलू है बिल्कुल भुन के तैयार हो चुका है। और ये आप देख सकते हैं ये कढ़ाई में बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है। तो इससे ये पता चलता है कि ये काफ़ी अच्छे से पूरा भुन के तैयार हो चुका है। तो ये देखिए, ये आलू को मैंने एक थाली में निकाल लिया है। और यहाँ पे ये जो आटा मैंने रखा था ना, उसे भी थोड़ा सा फिर से हम लोग गूँथ लेंगे अच्छे से मसल के। ये आटा हमारा काफ़ी अच्छे से तैयार हो चुका है। तो इसके बाद अब हम समोसे बनाना स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने थोड़े से आटे को निकाल लिया है। उसके बाद इसकी छोटी-छोटी लोइयाँ बनाएंगे। आपको जैसा चाहिए उस हिसाब से बनाइए, क्योंकि मैं जो समोसे के लिए जो इसकी रोटी बेलती हूँ ना, वो पतली बेलती हूँ। बहुत से लोग थोड़ी सी मोटी रखते हैं, लेकिन मैं पतली रोटी बेलती हूँ, फिर उसे काट के उससे samosa बनाती हूँ। और यहाँ पे मैं आ, मतलब मैदा या कुछ भी इसमें लगा के नहीं बेलूँगी, मैं हल्का सा तेल लगा के इसे बेलूँगी। इससे क्या होता है कि जो हमारा तेल होता है जिसमें हम इसे फ्राई करते हैं तो वो ख़राब नहीं होता है। अगर हम इसमें थोड़ा सा <clears throat> आटा या मैदा डस्ट करके बेलते हैं ना, तो बाद में वो तेल पूरा काला पड़ जाता है। तो इसलिए मैं थोड़ा सा तेल लगा के इसे बेल रही हूँ। और अब मैं इसे चाकू से काट लूँगी, उसके बाद मैं कोन बनाऊँगी। तो सबसे पहले इधर के साइड पे मैं पानी लगा दूँगी और इसे पैक कर दूँगी। और ये देख सकते हैं आप कि ये कोन हमारा तैयार हो चुका है। तो अब मैं इसमें स्टफिंग डालूँगी। और समोसे में स्टफिंग काफ़ी अच्छे से होनी चाहिए, क्योंकि अगर थोड़ी स्टफिंग रहती है तो samosa अच्छा नहीं लगता। तो बस स्टफिंग डालने के बाद चारों साइड से इसमें पानी लगा के अच्छे से पैक कर देंगे और चेक कर लेंगे कहीं खुला है तो उसको भी अच्छे से पैक कर देंगे। उसके बाद फिर हम बनाएंगे और भी समोसे। तो इस तरीके से फटाफट हमें बना लेना है। तो ये आप देख सकते हैं, ये दूसरा कोन भी हमारा बन के तैयार हो चुका है। तो बस ऐसे ही हम इसमें भी स्टफिंग डाल देंगे और samosa बनाना स्टार्ट कर देंगे। तो बस ऐसे ही इसे भी हमें पैक कर लेना है, जैसे साइड साइड में पानी लगा के। तो ये दूसरा samosa भी हमारा बनके तैयार हो चुका है।
तो ये देखिए, ये बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो ऐसे ही समोसे को हम लोग बना लेंगे, उसके बाद इसे फ्राई करेंगे। अगर आपको ज़्यादा बनाना है तो आप इसे किसी भी कॉटन के गीले कपड़े को अच्छे से निचोड़ के उससे ढक सकते हैं। और यहाँ पे मैंने तेल पहले ही गरम कर लिया था, उसके बाद मैंने हीट को मीडियम पे कर दिया है और अब मैं समोसे डाल रही हूँ। लेकिन यहाँ पे मैं समोसे को भी डबल फ्राई करूँगी, तभी ये बिल्कुल हलवाई जैसे समोसे बनेंगे। और इस टाइम पे हीट बिल्कुल हाई पे नहीं है, लो पे है, मीडियम पे। तो इस तरीके से आप samosa बनाएंगे तो बिना बेकिंग सोडा वगैरह, बिना बेकिंग पाउडर के आपका samosa बहुत ही करारा और क्रिस्पी बनेगा। तो बस इसे हमें सेमी फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। तो इस तरह से आप बना के रख लीजिए। अगर बाद में आपको शाम को खाना है या आपके घर पे कोई गेस्ट आने वाला है तो आप सेमी फ्राई करके रख लीजिए। फिर उसके बाद आप इसे अच्छे से फ्राई करके दीजिए। ये बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं और बहुत टेस्टी लगते हैं और काफ़ी लंबे टाइम तक ना ये पूरा क्रिस्पी samosa रहता है। तो ये एक तरीका है, इस तरीके से आप सब बना के ट्राई करिए। तो और साथ में ही मैंने समोसे की चटनी भी बना ली थी। तो ये देखिए, इसे मैंने सेमी फ्राई कर लिया है और अब इसके बाद हम इसे फिर से फ्राई करेंगे। तो वापस से कढ़ाई में मैं समोसे को डाल के अच्छे से फ्राई करूँगी। और इसकी चटनी जो है, लहसुन, मिर्चा, हरा धनिया और टमाटर डाल के मैंने तीखी चटनी बना ली है और साथ में अदरक भी उसमें डाला था। तो वो क्लिप मैंने इसमें ऐड नहीं किया क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती। तो कभी आप घर पे समोसे बनाइए और घर की जो हरी चटनी होती है, मीठी चटनी घर की बनी हुई होती है, उसके साथ इसे खाइए, ये बहुत टेस्टी लगता है। और बाहर का खाना तो फिर आप भूल जाएंगे अगर आप घर पे ऐसे बना के खाएंगे, क्योंकि समोसे वगैरह हमारे यहाँ छुट्टी जब रहती है या संडे है ऐसा कुछ रहता है तो ज़्यादातर घर पे ही बनता है, क्योंकि घर का samosa सबको बहुत पसंद आता है। और ये आप देख सकते हैं, ये समोसे हमारे काफ़ी अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। इनका कलर भी देखिए, बिल्कुल मार्केट वाला कलर दिख रहा है आपको और बहुत ही ज़्यादा ये क्रिस्पी बनते हैं। तो बस इसी तरह से इसे हम फ्राई करके निकालेंगे और भी समोसे को हम तल लेंगे। और आप चाहें तो सेमी फ्राई करके रख सकते हैं। कभी होता है शाम को चाय के साथ भी आपको खाने का मन है तो वापस से इसे आप फ्राई करके खाइए, बहुत ही मज़ेदार लगते हैं। और ये समोसे हमारे बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। तो अब मैं इसे एक प्लेट में निकाल दी हूँ हरी चटनी के साथ में, और इसके साथ में मैंने चाय भी ली है। तो आ जाइए आप सब भी, समोसे और चाय रेडी है। तो अब मैं दोपहर का लंच बनाऊंगी नाश्ता करने के बाद। तो यहाँ पे मैं बहुत ही सिंपल सब्जी बना रही हूँ, आलू आलू और परवल की सूखी भुजिया है, क्योंकि परवल इसमें बहुत ही कम डाला है मैंने, क्योंकि बच्चे परवल खाना पसंद नहीं करते। और बहुत ही सिंपल सी सब्जी है। और ये सब्जी बनाने के बाद ना सेम उसी कढ़ाई में मैंने दाल भी फ्राई कर लिया था।
क्योंकि बहुत ज़्यादा बर्तन निकालना मुझे नहीं पसंद है। मैं कोशिश करती हूँ कम से कम बर्तन निकालना हो, या मुझे धुलना होता है, या फिर मेरी आ, मतलब जो बर्तन धुलने के लिए आती है उसको, चाहे जिसको भी, लेकिन मुझे ज़्यादा बर्तन निकालना अच्छा नहीं लगता। यहाँ पे मैंने चावल भी चढ़ा दिया है कुकर में और उसके बाद मैं फटाफट से रोटियाँ भी सेक लूँगी। तो बहुत ही सिंपल था आज का लंच, तो इसके लिए मैंने इसे शूट नहीं किया है। और ये आप देख सकते हैं ये रोटी भी हमारी फूल के तैयार हो रही है। तो बस इस तरह से कुछ था आज का सिंपल सा मेरा लंच। और सुबह में मैंने नाश्ता बनाया था, समोसे, नाश्ते में समोसे को बनाया था। और ये देखिए लंच हमारा बिल्कुल तैयार है। तो चलिए लंच कर लेते हैं अब हम सब साथ में ही। और लंच करने के बाद ना मैं थोड़ा सा रेस्ट की, उसके बाद मैं यहाँ पे फिर से किचन में आ गई हूँ। और यहाँ पे अब मैं बना रही हूँ चॉकलेट। मैं होममेड चॉकलेट बनाती हूँ, मुझे अच्छा लगता है और मेरे घर पे भी होममेड चॉकलेट सबको बहुत पसंद है। और मैं इसे बना के ना फिर अच्छे से पैक करके रख देती हूँ। तो ये बिल्कुल मार्केट वाला ही लगता है, क्योंकि इसकी पैकिंग का भी जो कुछ है वो सब भी मैं घर पे रखती हूँ और चॉकलेट बनाती हूँ, उसके बाद पैक कर देती हूँ, तो बच्चे बहुत पसंद करते हैं। और जब मैं घर पे बनाती हूँ तो मेरे घर पे बाहर की चॉकलेट तब उतना पसंद नहीं करते बच्चे, और फिर मैं उतना लाती भी नहीं हूँ, क्योंकि घर की ही चॉकलेट उन्हें बहुत पसंद आती है। तो ये देखिए ये मैंने सारे मोल्ड को फिल कर लिया है और यहाँ पे मैं पाइपिंग बैग से इसे फिल कर रही हूँ। आप चाहें तो स्पून से भी डाल सकते हैं। और चॉकलेट की रेसिपी मेरे चैनल पे ऑलरेडी अपलोड है, आप वहाँ पे भी इसे चेकआउट कर लीजिए। तो ये सेट होने के लिए तैयार है। तो अब मैंने इसे थोड़ा सा डैप करके फ्रीज़र में डाल दिया है और दूसरा मोल्ड भी मैं तैयार कर लूँगी। और आप चाहें तो इसमें ड्राई फ्रूट्स भी डाल के ड्राई फ्रूट्स वाले भी चॉकलेट बना सकते हैं। बहुत ही सिंपल है और बहुत अच्छा लगता है, मुझे बनाना भी इसे बहुत पसंद है। और ये देखिए चॉकलेट हमारी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो अब मैं फटाफट से इसे पैक कर देती हूँ। और ये देखिए ये बिल्कुल मार्केट की जैसी चॉकलेट हमारी तैयार है। तो ये था आज का छोटा सा मेरा ब्लॉग। अगर आपको पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care. Thanks for watching.